छात्रों, ये आज जो काम दे रहे हैं, ये संस्कृत दिग्दर्शिका का है, जो सोमवार में दिया था। कल जो काम गया है वो काव्य का था। वो काव्य की कॉपी अलग बनानी है आपको। पवन दूती का था वो पहला पाठ। अब देखो आगे नेक्स्ट जो संस्कृत का जो परसों तो पढ़ाया था, दो श्लोक आपको पढ़ाए थे, अब यह है तीसरा श्लोक है अब आपका। विरला विरला स्थूल तारा कलावी सज्जना मन इव मुने सर्वत्रैव प्रसन्न नभः। अपसरति च ध्वांतं चित्त सतामिव दुर्जनः। वृजति च निशा क्षिप्रम लक्ष्मी उद्यमहीन इव। विरला विरला माने कोई कोई, स्थूल तारा माने बड़े बड़े तारे। ये प्रातः काल का समय का वर्णन है। इसमें जब प्रातः सुबह का वर्णन दिया है, जब प्रातः होती है तो सूर्य की किरणें चारों ओर फैलती हैं तो कोई बड़े बड़े कोई कोई बड़े बड़े तारे दिखाई देते हैं, सब छिप जाते हैं। और जैसे सज्जन लोग कलयुग में बहुत कम दिखाई देते हैं, उसी प्रकार से बड़े बड़े तारे भी कोई कोई दिखाई देते हैं। मन इव मुने सर्वत्रेव प्रसन्नमो नभः। जैसे मुनियों का मन साफ होता है, कोई उसमें अंदर भेदभाव नहीं होता उनके, उसी प्रकार से मुनियों के मन के समान आकाश भी चारों ओर निर्मल हो जाता है, स्वच्छ हो जाता है, क्योंकि जब तारे छिप जाते हैं तो स्वच्छ हो जाता है, तो इसी प्रकार से आकाश भी निर्मल हो जाता है। अपसरती चय ध्वांतम, अंधकार भी जब इसी प्रकार से नष्ट हो रहा है, जैसे सत माने सज्जन लोगों के, चित माने मन से, सज्जनों के मन से दुर्जन लोग दूर हो जाते हैं, उसी प्रकार से रात्रि समाप्त हो रही है तो अंधकार भी दूर हो जाता है। ब्रजति चय निशा क्षिप्रम लक्ष्मी उद्यमहीन इव। रात्रि उसी प्रकार से दूर हो रही है, जैसे जो मेहनत नहीं करते उनकी लक्ष्मी नष्ट होती चली जाती है, उसी प्रकार से रात्रि भी व्यतीत हो रही है। नेक्स्ट, अभूत प्राची पिंगा रसपतिव प्राप्य कनकम गत छायचंद्रो बुद्धजन इव ग्राम्य सदसी क्षण क्षीणास्तारा नृपतेः इव उद्धम परा न दीपा राजन्ते द्रविण रहिता इव गुणाः। प्राची माने पूर्व दिशा में, जब पूर्व दिशा में सूर्य उदय होता है, ये भी सूर्य प्रातः का वर्णन है इसमें भी, जब सूर्य पूर्व दिशा में निकलता है तो चारों ओर इस तरह से पीलापन छा जाता है, जिस प्रकार से सोने को पाकर पारा पीला हो जाता है।
और चंद्रमा भी उस प्रकार, उसी प्रकार से कांतिहीन यानी कि छिपने लगता है, जैसे गाँव की सभा से विद्वान लोग कांतिहीन रहते हैं, क्योंकि गाँव की सभा में अपनी अपनी गाते हैं, कोई किसी की नहीं सुनती। क्षण क्षीणास तारा। तारा भी प्रत्येक क्षण उसी प्रकार से क्षीण हो रहे हैं, जैसे उद्यमहीन राजा की लक्ष्मी, जो मेहनत नहीं करते राजा की, राज्यश्री यानी कि उनकी लक्ष्मी दूर होती चली जाती है, उसी प्रकार से तारे भी प्रत्येक क्षण क्षीण हो रहे हैं, यानी कि छिप रहे हैं। नए दीपा राजनते। अब जब प्रातः होती है तो दीपक हम जलाकर रख दें सुबह के समय तो कोई शोभा देता है? नहीं देता ना। उसी प्रकार से जो मेहनत नहीं करते हैं, यानी कि द्रविड़ रहित, धन रहित, गुणवान व्यक्ति की कोई शोभा नहीं होती है, उसी प्रकार से दीपक की भी दिन में कोई शोभा नहीं होती, क्योंकि धनवान व्यक्ति है और उसके पास गुण नहीं है, क्योंकि आज के ज़माने में धन को पूजा जा रहा है तो उसका सम्मान करते हैं सब। लेकिन यहाँ दिया है जो धनहीन गुणवान व्यक्ति होते हैं उसकी शोभा नहीं होती है। उसी प्रकार से हमारे यहाँ भी, यहाँ पर भी दीपक दिन में सुशोभित नहीं होता।